श्रीमंत, आपने Modi साहब को स्वयं सुना है कि उनकी फोकस ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर पर है, तो Modi जी की फोकस के अनुसार ही हम लोग निवेश के अवसर तलाश रहे हैं। तो उसी क्रम में आप गौर फरमाइए JSW Energy के ऊपर, जो कि भारत का, जी हाँ, भारत का सबसे बड़ा ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट लगा रहा है कर्नाटका प्रांत में। JSW Energy के शेयर में हालिया दौर में काफी उछाल आया है, लेकिन ये कंपनी सही रास्ते पर चल रही है। न केवल ग्रीन हाइड्रोजन बल्कि सोलर एनर्जी का उत्पादन करने के लिए भी राजस्थान में ये एक बड़ा प्लांट लगा रहे हैं। और JSW Energy ही क्यों, अगर आप वार्ड विजार्ड इनोवेशंस नाम की कंपनी को देखें तो उसने भी इलेक्ट्रिक व्हीकल प्रोडक्शन के लिए एक दशमलव तीन बिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट जीता है। जाहिर है चूंकि बड़ा प्रोजेक्ट है, अचानक से जीता, कंपनी का शेयर आज 20% के अपर सर्किट पर ठुका हुआ था। यहाँ पर दोस्तों चाहे JSW Energy हो अथवा वार्ड विजार्ड हो, हमारा आपकी सेवा में सविनय निवेदन सिर्फ यह है, ये जो रिन्यूएबल स्टॉक्स हैं इनकी प्रॉफिटेबिलिटी अब कंसर्न बनने वाली है। कारण यह है कि कोई भी रिन्यूएबल प्रोडक्ट आप बनाइएगा उसमें copper, एल्यूमिनियम, जिंक, सिल्वर लगता है और उन सब की कीमतें बढ़ गई हैं। इसलिए या तो आप इन मेटल्स के शेयर्स में निवेश कीजिए, वैसे उनके शेयर्स भी चढ़ चुके हैं। तो पॉइंट क्या है कि आप अगर रिन्यूएबल एनर्जी स्टॉक्स में निवेश कर रहे हैं, अनाप शनाप वैल्यूएशन पर निवेश कर रहे हैं, जैसे कि Ward Wizard Innovation, Suzlon, JSW Energy अथवा वारे रिन्यूएबल्स, तो आप कीजिए, मना ही नहीं है हमारी, लेकिन आप स्टॉप लॉस भी रखिए, क्योंकि ये जो कॉस्ट प्रेशर है, जो मेटल्स महंगी हो रही हैं, वो आज नहीं तो कल इनके प्रॉफिट पर बट्टा लगाएगा, निश्चित मानिए वो। इसलिए रिन्यूएबल एनर्जी स्टॉक्स में निवेश करते समय थोड़ा सजग और चौकन्ने रहेंगे तो बेहतर होगा। अब रही बात कि ये जो उठापटक हो रहा है उसके मद्देनजर यदि आपको हमसे कोई टिप, राय, रिकमेंडेशन चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके अभी के अभी मेरा क्लाइंट बनकर मुझे अपनी सेवा करने का एक सुनहरा अवसर देने का कष्ट कीजिएगा मान्यवर।